Hi everyone, Namaste, Welcome back to a new video तो आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ एक बहुत ही special and unique DIY Actually हमारे पास ये glasses and specs के boxes हैं जो सारे एक जैसे हैं और जब भी कोई एक glasses निकालने हो तो सारे को open करके देखना होता था और हमेसा जो चाहिए होता है वो last वाले में निकलता है है कि नहीं तो मैंने काफी टाइम से सोच रखा था कि इनका कुछ तो करना पड़ेगा तो आज हम करने वाले हैं इनका transformation and convert करेंगे इसे personalized boxes में No more confusion, कैसे चलिए देखते हैं तो हम one by one paint करेंगे all the four boxes, let's start with first one तो box के एक side पे हमने apply कर लिया है just so for a good base for paint और इसे dry होने के बार draw कर लिया है female face और अब करेंगे इसे paint using acrylic paints मैंने यहाँ पर use किया है pink and black color lips draw करने के लिए मैं यहाँ पर paint यूज़ कर रही हूँ and glasses paint कर रही हूँ using yellow color and that's it to make it waterproof and more secure आप इसके उपर एक लियर वानिस का apply कर सकते हैं and it's ready now moving to the next one so next design हम काफी simple रखने वाले हैं मैंने यहाँ पर यह white 3D paint यूज़ किया है और इसके help से हम freehand design कर रहे हैं तो अगर आपको first वाला design थोड़ा difficult लगा you can definitely try this one यह बहुत ही easy है and नीचे लिख रहे हैं हम एक quote hey good looking so cheesy right and अब यह white outline dry हो चुका है तो हम इसमें फिल कर रहे हैं pink color you can choose any color of your choice तो आपको ने बेस में कुछ भी अप्लाई नहीं किया था तो आपको pink के 2-3 layers apply करने होंगे and that's it it's ready तो यह थी female boxes now moving to the male version तो पहले वाले की जैसे हमने सबसे पहले एक side जिसो अप्लाई कर लिया और उसके ऊपर अप्लाई किया है blue color and उसके बाद draw कर लिया है main face and इसके लिए यूज कर रहे है black color and that's it इसके उपर भी आप वादिस का एक कुट अप्लाई कर सकते हैं काफी cool लग रहा है right मुझे भी idea नहीं था कि ये पेंट करने के बाद इतना कूल लगने वाला है I'm really happy with the result आपको कैसा लगा? Do let me know in comments now moving to the next one तो इसे again हमने काफी easy way में बनाया है simply using white 3D paint हमने इसके उपर ये spec straw कर लिया है and outline जब तक dry हो रहे हैं तक हम नीचे लिख रहे हैं some fun quotes fun in the sun and outline हमारा dry हो चुका है तो middle में हमने feel कर लिया है blue color and it's ready तो इस तरह से हमने 4 boxes paint कर लिये हैं and converted them into beautiful personalized boxes तो आपको ये कैसा लगा और कौन सा box सबसे ज़्यादा पसंद आया नीचे comment में जरूर बताना अगर वीडियो पसंद आया, useful लगा और आप इसे try करने वाले हैं तो please like the video और अपने जानने वालों के साथ में share भी कर देना और अगर आप कुछ ट्राइक करने वाले हैं तो आप अपने recreations मेरे साथ share कर सकते हैं on Instagram और Facebook मेरा Instagram Facebook handle है Chinese DIY Decor आपके recreations देखकर मुझे बहुत खुसी होगी तो please do share तो यह था आज का वीडियो hope you like that comment करके जरूर बताएगा तो आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे जल्दी एक नए वीडियो के साथ thank you so much watching